नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि पितृपक्ष के दिनों में हमें क्या-क्या चीजें करनी चाहिए और क्या बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। हमें अपने घर में पितरों की फोटो, उनकी जो तस्वीर होती है, किस दिशा में लगाना चाहिए जिससे उनकी शुभता हमें प्राप्त होती रहे, उनका आशीर्वाद हमें मिलता रहे। क्या इन दिनों में यानी कि श्राद्ध के दिनों में आपको अपने पितरों के आने का संकेत मिलता है? संकेत कौन-कौन से हैं और उन संकेतों से हमें क्या ज्ञात होता है, यानी कि हम उसका क्या जो है महसूस करें, हमारे लिए शुभ है या फिर अशुभ है। साथ ही दोस्तों, आप सभी के बहुत सारे सवाल आए हैं, जैसे कि क्या हमें ये जो पितृपक्ष के दिन है, सोलह दिनों के दिन, ये सोलह दिन ही श्राद्ध तर्पण करना चाहिए कि जिस दिन हमारे पितरों की तिथियां होती हैं उस दिन हमें सिर्फ करना है? या जैसे कि बहुत सारे लोगों के यहाँ इस वर्ष ही किसी परिजन का देहावसान हुआ है, तो क्या इस वर्ष हम श्राद्ध तर्पण करें कि ना करें? एक बहुत बड़ा कई लोगों का ज्यादा सवाल है और आप सभी के मन में कंफ्यूजन भी है कि जैसे कि एक पिता के चार पुत्र हैं, तो क्या चारों पुत्रों को श्राद्ध तर्पण करना चाहिए कि सिर्फ बड़े बेटे को या फिर छोटे बेटे को करना चाहिए? बीच के बच्चों को श्राद्ध तर्पण करने का अधिकार नहीं होता है। इस तरह की बहुत सारी भ्रांतियां आप सभी के मन में हैं, तो उन भ्रांतियों को भी हम दूर करेंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, हम बात, बात कर रहे हैं कि श्राद्ध के दिनों में हमें क्या-क्या चीजें जरूर करनी चाहिए। तो पहले हम जानते हैं कि हमें श्राद्ध तर्पण या फिर जो पूजा पाठ होता है, ये सभी चीजें हमें क्यों करनी चाहिए, ऐसी मान्यता क्यों है? तो इसका तो सबसे पहले यही रीजन है दोस्तों कि जब हमारा जन्म इस मृत्यु लोक में होता है तो हमारे जन्म के साथ ही कई ऋण हमारे साथ आते हैं, जैसे कि पितृ ऋण, देव ऋण और ऋषि ऋण। ये तीन ऋण हमारे जन्म के साथ ही हमारे साथ रहते हैं और इन ऋणों की भरपाई करना, इन ऋणों की जो है चुकता करना हमारा परम कर्तव्य बनता है मनुष्य का। जानवरों के ऊपर इन सभी ऋणों का कोई अर्थ नहीं होता है क्योंकि उनके पास विवेक नहीं होता है। ज्ञान सिर्फ हम मनुष्यों के पास ही होता है। तो सबसे पहले देव ऋण यानी कि देवताओं की कृपा से ही हम इस दुनिया में विचरण करते हैं, रहते हैं और उनकी वजह से ही हम अच्छा बुरा सोच पाते हैं। दूसरा पितृ ऋण है, क्योंकि जो हमारे पितर हैं, हमारे पूर्वज हैं, हम उनकी जीन्स हैं, हम उनके वंशज हैं और उन्हीं के आशीर्वाद से, उन्हीं के कर्मों के द्वारा हमारा इस मृत्यु लोक में जन्म हुआ है। दूसरा हमारे ऊपर ऋषियों का जो है कर्ज होता है, ऋषियों का ऋण होता है, तो जो हमारे देव ऋषि हैं, जैसे कि अलग-अलग गोत्र हमारे होते हैं, सभी धर्मों में आपने देखा होगा कि गोत्र की महत्वता होती है। जब भी हम कोई शुभ कार्य करते हैं या फिर इस तरह के श्राद्ध तर्पण करते हैं तो गोत्र की महत्वता होती है। तो गोत्र हमारे ऋषि मुनियों के आधार पर रखा जाता है। जैसे किसी का वशिष्ठ है, किसी का सांडिल्य गोत्र है, तो अलग-अलग ऋषियों के नाम पे ही ये गोत्र आधारित होते हैं और ऋषियों के ऋण से भी हमें मुक्त कराते हैं जब हम उनका नाम पूजा पाठ के दौरान लेते हैं, जिससे उनको भी इसका हिस्सा मिल सके। ठीक है, तो अब आपको ये जो श्राद्ध तर्पण है अपने पितरों के निमित्त जरूर करना चाहिए। अब पंद्रह दिनों की अवधि में क्या हमें तिथियों में ही करना है, पहले हम वही जानते हैं। तो तिथियों में तो आपको करना ही करना है। जब भी आपके परिजन की जो तिथि है, जिस दिन भी, तो आप जो है किसी सरोवर के किनारे जाके उनके नाम से पिंडदान करें और फिर घर में आके उन्हें जल दें और उनके नाम से ब्राह्मण भोज कराएं। और ये जो पंचगव्य निकाला जाता है, पांच लोगों के लिए ग्रास निकालते हैं, वो आपको निकालना ही है। यदि आप प्रतिदिन करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कोई मना नहीं है। आपके समय और आपकी श्रद्धा के ऊपर ये सभी चीजें डिपेंड करती हैं, नहीं तो आप सिर्फ तिथियों पे भी कर सकते हैं। अगली महत्वपूर्ण बात कि जैसे एक पिता के चार पुत्र हैं, तो क्या चारों को अधिकार है श्राद्ध तर्पण करने का अपने पूर्वजों के निमित्त, यानी कि अपने दादा दादी के निमित्त, अपने नाना नानी के, अपने माता पिता के? तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत सारे लोगों के मन में भ्रांतियां थी, मेरे पास बहुत दिनों से कमेंट आ रहे थे कि क्या हमें करना चाहिए कि नहीं। तो आपने अपने पूर्वजों का नाम, आपने अपने पूर्वजों का जितना भी जमीन है, हिस्सा है, धन दौलत सब कुछ आपने लिया है, ये आपका जो शरीर है वो भी आपके पूर्वजों की ही then है। ठीक है, तो अब आप क्यों नहीं करेंगे उनके निमित्त श्राद्ध तर्पण? बिल्कुल करना चाहिए और उन्हें मिलता भी है। ऐसे भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो बीच का बेटा होता है वह करेगा तो उन्हें नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? आप भी उनके वंशज हैं, आपके अलग से थोड़ी आए हैं, तो इसलिए जरूर करना चाहिए। अब कई लोग ये भी कहते हैं कि जिनके माता-पिता होते हैं उन्हें श्राद्ध तर्पण नहीं करना होता है। तो दोस्तों, माता-पिता आपके हैं लेकिन दादा-दादी नहीं हैं, तो आप उनके निमित्त कर सकते हैं, ऐसा कोई दोष नहीं लगता है। आप अपने नाना-नानी के निमित्त कर सकते हैं। आप जो है यदि आपके मामा पक्ष में कोई नहीं है तो आपका अधिकार बनता है कि आप कर सकते हैं, क्योंकि मामा वगैरह का जो श्राद्ध होता है वो पूर्णिमा तिथि को किया जाता है।
और जिनकी अकाल मृत्यु हुई रहती है वो चतुर्दशी तिथि को उनका श्राद्ध तर्पण किया जाता है, जिससे उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है, मुक्ति मिलती है। तो इस तरह से अलग-अलग दिनों की भी महत्वता होती है, जो ये सोलह दिनों की अवधि होती है। हम जितना ज्यादा से ज्यादा इन दिनों में दान पुण्य करते हैं, हमें उसका पूरा फल भी मिलता है और जो पितरों की कृपा हमें प्राप्त होती है वह हमें दिखाई नहीं देती है, हमें महसूस होती है। हम उसे एक प्रकार से उनका आशीर्वाद हमें खुशियां देती हैं, हमारे घर में कुल वंश की वृद्धि भी होती है। तो इस तरह से ये श्राद्ध तर्पण सभी को हक है करने का और करना भी चाहिए। बस आप अपने माता, जिसका जब भी हम कर, करते हैं इस तरह के कर्म, तो हमारे जो पुरोहित होते हैं वो नाम लेते हैं। तो आप दादा दादी का नाम लीजिए, अन्य पूर्वजों का नाम लीजिए जिनके निमित्त आपको करना है। आपके माता पिता जीवित हैं तो आप उनका नाम नहीं ले सकते हैं। तो बस इसी तरह से ये कर्म आप करें। अगला दोस्तों, बहुत सारे लोगों का सवाल आया था कि जिन पितरों को हम गया में श्राद्ध करके आए हैं, क्या हमें उन लोगों को भी श्राद्ध तर्पण करना चाहिए कि नहीं? तो दोस्तों, गया में आप पिंडदान करके आए हैं, श्राद्ध तर्पण करके आए हैं, लेकिन इन दिनों में आपको दान पुण्य, आपको जो पांच पशुओं पक्षियों के निमित्त भोजन कराना होता है, वह आप ब्राह्मणों को भोजन करा सकते हैं, इसमें कोई मना नहीं है। आप पिंडदान नहीं कर सकते हैं जो है, क्योंकि आप गया में जाके करके आए हैं, लेकिन दान पुण्य ब्राह्मण भोज आप करा सकते हैं। इसी प्रकार से जिन परिजनों के यहाँ जिस वर्ष देहावसान हुआ है, उनके यहाँ भी यही प्रथा होती है कि आप पिंडदान तो हर महीने कर रहे हैं, एक वर्ष के बाद आप जो है वर्षी करेंगे, लेकिन आप जब अभी कुछ ही समय हुआ है आप दान पुण्य कर सकते हैं, आप ब्राह्मण भोज भी करा सकते हैं। आप अगले जो अन्य परिजन हैं, माता पिता को छोड़ के दादा दादी के निमित्त भी कर सकते हैं। तो इस तरह से दान पुण्य की महत्वता जो विशेष दिन होते हैं उनमें अधिक होती है, इसीलिए इन दिनों को आप ऐसे ही खाली नहीं जाने दें। अब हम बात करते हैं कि हमें अपने पितरों की जो तस्वीरें होती हैं, जो फोटो होती है, वो कहाँ लगाना चाहिए। तो दोस्तों, पितरों के निमित्त जो दिशा होती है वो दक्षिण दिशा मानी जाती है। दक्षिण दिशा यम की दिशा होती है, इसीलिए जब भी हम कोई भी पितरों के निमित्त कार्य करते हैं तो हमारा जो मुख होता है वो दक्षिण दिशा की तरफ होता है। उधर ही हम मुंह करके जो है ब्राह्मण को भोजन कराते हैं, उधर ही हम जो भी श्राद्ध तर्पण करते हैं, दक्षिण दिशा की तरफ हमारा मुख होता है। जब भी हम दीपक जलाते हैं तो दीपक की जो लौ होती है वो दक्षिण दिशा की तरफ होती है। इसी मान्यता के अनुसार आप पितरों की जो तस्वीरें होती हैं वो दक्षिणी दीवार पर लगाएं। दक्षिणी दीवार पे आप लगा सकते हैं। यदि आपके यहाँ स्थान नहीं है तो दक्षिण और पश्चिम के कॉर्नर में जो नैऋत्य कोण होता है वहां भी आप लगा सकते हैं, लेकिन दक्षिणी दीवार पे आप लगाएं तो आपके लिए ज्यादा शुभ होगा। अब हम बात करते हैं संकेतों के बारे में। बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि क्या हमें हमारे परिजन जो स्वप्न में दिखाई देते हैं उनका क्या अर्थ होता है। तो दोस्तों, स्वप्न में परिजनों का दिखाई देना अलग-अलग अर्थ बताया गया है। जैसे कि कोई कोई के परिजन रोते बिलखते दिखाई देते हैं, आपसे कुछ मांगते हुए दिखाई देते हैं। इसका अर्थ होता है कि आपके परिजन अतृप्त हैं, वो व्याकुल हैं, आपसे जो है चाह रहे हैं। तो आप उनके निमित्त दान पुण्य करें, ब्राह्मणों को भोजन कराएं और पिंड दान कराएं, जिससे उनकी आत्मा तृप्त हो और वो प्रसन्न हो। इसलिए आपको यदि ये संकेत दिखते हैं तो ये आपके लिए शुभ नहीं है और आप जल्द से जल्द उनके निमित्त दान पुण्य और ब्राह्मण भोज और जो है पिंडदान अवश्य कराएं। आप देखेंगे कि जो आपके ये स्वप्न हैं वह बंद हो जाएंगे। अब वहीं पे एक अलग प्रकार के स्वप्न आते हैं कि आपके पितर जो है विचरण कर रहे हैं, भ्रमण कर रहे हैं, आपको लगता है कि आपके घर में उनका आगमन है, आपको महसूस होता है कि हमारे पितर आजू-बाजू यहीं पे कहीं हैं, आपको ऐसी भावनाएं मैं मतलब मिलती हैं। तो ये कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि आपके पितरों का आशीर्वाद आपके साथ में है। और यदि स्वप्न में पितृ आपको कुछ दे रहे हैं, चाहे वो खाने पीने की चीजें हों, चाहे आपको आशीर्वाद दे रहे हों, चाहे आपको धन दौलत दे रहे हैं, मतलब कुछ भी आपको दे रहे हैं, तो इसका अर्थ है कि आपके पितर बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हैं आपके कार्यों से, आपके जो है जो भी आपने किया है वो कर्मों से बहुत ही प्रसन्न है और आपको आशीर्वाद देते हैं। तो इसका अर्थ ये होता है जब हमें पितर कुछ देते हैं और जब कुछ मांगते हैं तो वो अतृप्त होते हैं। तो ये छोटे-छोटे जो है संकेत भी हमें मिलते हैं, इन दिनों में हो या फिर आप कभी भी अपने पितरों का स्वप्न देखते हैं और ऐसी चीजें आप देखें तो आप उनके निमित्त कभी भी दान पुण्य कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम श्राद्ध के दिनों में ही पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण हम अमावस्या तिथि को करते हैं। महीने की जो भी अमावस्या होती है उस दिन आप करें, पूर्णिमा तिथि पर भी कर सकते हैं। तो इस तरह से अन्य अन्य जो है संकेत भी हमें मिलते रहते हैं यदि हम पूरे भाव से उनसे जुड़े रहते हैं तो। तो आपने जाना कि ये सभी संकेत और ये जो हमारे पितरों की फोटोज होती हैं या फिर हमें श्राद्ध तर्पण किन-किन जो है दशाओं में करना होता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और इसका आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और इन श्राद्ध के दिनों में आप अपने पितरों के निमित्त दान पुण्य करके उनको प्रसन्न करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।